हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हम लोग कक्षा बारहवीं की बुक जिसका नाम है Bharat log aur arthvyasastha, इस बुक को पढ़ रहे थे। इस बुक का तीसरा चैप्टर, चैप्टर का नाम क्या था? भूसंसाधन तथा कृषि। इस चैप्टर को हम लोगों ने बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, ये चैप्टर थोड़ा सा बड़ा है लेकिन हम लोगों ने बहुत आसान भाषा में समझते हुए इस चैप्टर को कंप्लीट कर लिया है। आज की इस वीडियो में हम NCERT solutions पर फोकस करेंगे, मतलब आपकी बुक में, टेक्स्ट बुक में जो भी क्वेश्चन आंसर दिए हुए हैं उन क्वेश्चंस के मॉडल आंसर जो है आज की इस वीडियो सीरीज में हम लोग डिस्कस करेंगे। चाहे आपके क्वेश्चंस जो हों वो टेक्स्ट बुक के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हो, चाहे वो डिस्क्रिप्टिव यानी अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्न हो, उनके हम लोग मॉडल आंसर्स डिस्कस करेंगे। हमेशा की तरह हम लोगों की स्ट्रेटेजी यही है, और मैं आप लोगों से कहता हूं कि जब हम NCERT solutions लगाते हैं तो आप लोगों को क्वेश्चंस देखकर स्क्रीन को एक मिनट के लिए पॉज करना है और सोचना है कि हम लोगों ने जो चैप्टर्स में पढ़े क्वेश्चंस थे या जो कॉन्सेप्ट्स हम लोगों ने समझे थे, क्या वो काम आ रहे हैं या फिर हमें समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। यदि हमें उन क्वेश्चंस के आंसर एक दो चलता है, लेकिन मान लीजिए हमें कोई भी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो उसका आंसर अगर हम लोग नहीं लगा पा रहे हैं तो मतलब हमारी तैयारी में कहीं ना कहीं कमी है। तो इस तरीके से अपने को भांपते हुए हमें आगे बढ़ना है। एकदम मॉडल आंसर्स आप लोगों को नहीं देख लेने हैं पहले। चलिए, पहला जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो ये बोल रहा है कि निम्न में से कौन सा भू उपयोग संवर्ग नहीं है। सबसे पहले जब हम लोगों ने भू ये वाला चैप्टर पढ़ा था, चैप्टर का नाम क्या था? भू संसाधन और कृषि, तो तब मैंने आप लोगों को बताया था कि चैप्टर में अगर हम भू राजस्व विभाग देखें तो नौ तरीके से भूमि का वर्गीकरण करता है। याद आ रहा है ना, पहली ही वीडियो हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो जब नौ तरीके का वर्गीकरण हम लोगों ने डिस्कस किया था, अब आप बताइए कि उन नौ वर्गीकरण में से ऐसा कौन सा वर्गीकरण है जो उन नौ वर्गीकरण का हिस्सा नहीं है। ऑप्शन जो पहला है वो है परती भूमि, ऑप्शन बी है सीमांत भूमि, ऑप्शन सी है निविल बोया गया क्षेत्र और ऑप्शन डी है कृषि योग्य व्यर्थ भूमि। हम लोगों ने इनके मतलब भी पढ़े थे। फॉर एग्जाम्पल मैंने आप लोगों को बताया था कि परती भूमि क्या होती है। परती भूमि मतलब ऐसी भूमि जो खाली पड़ी रहती है। फिर मैंने आप लोगों को निविल बोया गया क्षेत्र बताया था कि ऐसी भूमि जिसमें एक्चुअल में बुआई हो रही है तो उसे हम निविल बोया गया क्षेत्र बोल रहे थे। और कृषि योग्य व्यर्थ भूमि मैंने आप लोगों को बताया था ऐसी भूमि जो कृषि योग्य है लेकिन अभी वो खाली पड़ी हुई है, व्यर्थ पड़ी हुई है और उस भूमि का उपयोग हम नहीं कर पा रहे हैं। तो ये तीन वर्गीकरण तो हम लोगों ने पढ़े थे। क्या दूसरा वाला वर्गीकरण पढ़ा था जिसका नाम था सीमांत भूमि? नहीं, ऐसा कोई वर्गीकरण हमारे भू वर्गीकरण में नहीं था, लेकिन इसका जो आंसर है वो सीमांत भूमि ही है। और परती भूमि, निविल बोया गया क्षेत्र और कृषि योग्य व्यर्थ भूमि ये वर्गीकरण का हिस्सा है। उम्मीद करता हूं जो नौ वर्गीकरण थे सभी नौ वर्गीकरण आप लोगों को कंठस्थ होंगे, वो बहुत आईएमपी है, याद रखिएगा। डायरेक्ट वहां से क्वेश्चन जो है वो पूछ लिया जाता है। इवन टर्मिनोलॉजी आप लोगों से डायरेक्ट पूछ लिया जा सकता है कि निविल बोया गया क्षेत्र क्या होता है, या सकल बोया गया क्षेत्र क्या होता है, या परती भूमि क्या होती है। तो अति लघुत्तरीय प्रश्न भी ऐसे बन जाया करते हैं। चलिए दूसरा जो क्वेश्चन है वो देख लेते हैं। पिछले 40 वर्षों में वनों का अनुपात बढ़ने का निम्न में से कौन सा कारण है? अगर हम पिछले 40 वर्षों की बात करें तो वनों का अनुपात जो है वो बढ़ा है, उसके कारण क्या है? पहला, वनीकरण के विस्तृत व सक्षम प्रयास। क्या हम ज्यादा प्रयास करने लगे हैं? क्या हम पेड़ लगाने लगे हैं? अपने आप से पूछिए, आपने लास्ट टाइम पेड़ कब लगाया था? दूसरा, सामुदायिक वनों के अधीन क्षेत्र में वृद्धि। सामुदायिक वन मतलब ऐसे क्षेत्र जो समुदाय का जिस पर अधिकार होता है, पूरे गांव का अधिकार होता है। क्या सामुदायिक वनों के अधीन क्षेत्र में वृद्धि हुई है? ऐसा है? या ऑप्शन सी है वन बढ़ोतरी हेतु निर्धारित अधिसूचित क्षेत्र में वृद्धि। ऑप्शन डी वन क्षेत्र प्रबंधन में लोगों की बेहतर भागीदारी। क्या मैनेजमेंट में लोगों की अच्छी भागीदारी हो रही है? मैंने आप लोगों को बताया था कि एक्चुअल में भारत में क्या है, वनों के मतलब जो वनों वन वृद्धि है ना, उसमें एक्चुअल में ग्रोथ हमें देखने को नहीं मिल रही है। मतलब हम पौधे तो ज्यादा नहीं लगा रहे हैं। सरकार के लिए आसान टेक्निक क्या है, सरकार क्या कर रही है, वनों के अधीन जो अधिसूचित क्षेत्र है, मतलब सरकार ये डिक्लेयर कर दे रही है कि ये क्षेत्र जो है वो वनों का क्षेत्र है, यहां पर कोई अधिवास या फिर आप रेसिडेंशियल कोई बिल्डिंग या आप इंडस्ट्रीज नहीं लगा सकते। तो भाई एरिया रिजर्व कर देने से वन थोड़ी ना लग जाते हैं। लेकिन सरकार सबसे आसान रास्ता यही अपना रही है। सरकार ने तो बोल दिया है भैया कि ये वाला जो एरिया है ना वो रिजर्व रहेगा, यहां पर आप कोई कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी नहीं करेंगे। तो एक्चुअल में तो वनों में वृद्धि नहीं हो रही है, मतलब पहला वाला ऑप्शन है वो गलत है। ना ही सामुदायिक वनों के अधीन क्षेत्र में वृद्धि हो रही है और ना ही मैनेजमेंट में लोगों की बेहतर भागीदारी हो रही है। उल्टा जो आसान रास्ता है हम वो अपना रहे हैं कि हम लोगों ने रिजर्व कर दिया है, भले वहां पेड़ लगे या नहीं लगे। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, वन बढ़ोतरी हेतु निर्धारित अधिसूचित क्षेत्र में वृद्धि। उम्मीद करता हूं आप लोग को जो सेकंड क्वेश्चन है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ऑप्शन सी है, निम्न में से कौन सा सिंचित क्षेत्रों में भू निम्नीकरण का एक मुख्य प्रकार है। अगर हम लोग देखें भू निम्नीकरण जिसको हम लोग बोलते हैं लैंड डिग्रेडेशन, इन इनमें से कौन सा एक लैंड डिग्रेडेशन का प्रकार है हम लोगों को ये देखना है। अवनालिका अपरदन हम लोगों को पता है, अवनालिका अपरदन वैसे तो हम लोगों के इसमें चैप्टर में नहीं है, लेकिन अवनालिका अपरदन का मतलब होता है जब नदियां बहती हैं और नाली के फॉर्म में अगर जो है अपरदन या इरोजन कॉज करती हैं तो उसे हम लोग बोलते हैं अवनालिका अपरदन। क्या वायु अपरदन इसका एक कॉज है, मृदा लवणता और भूमि पर सिल्ट का जमाव। इनमें से हमें बताना है कि सिंचित क्षेत्रों में भू निम्नीकरण, ये लाइन यहां पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कई बार मैंने आप लोगों को बताया था हम इतनी ज्यादा सिंचाई कर देते हैं, इतनी ज्यादा सिंचाई कर देते हैं कि केशिकत्व के माध्यम से या लंबी लंबी छोटी छोटी नलिकाओं के माध्यम से ऊपर जो है वो लवणता का जो जमाव जो है वो हो जाता है। तो मृदा लवणता मैंने आप लोगों को बताया था कि कई बार जो है हमारे पास इतना ओवर यूज हम लोग कर लेते हैं जो ग्राउंड वाटर होता है उसका, कि इतना ज्यादा जो हम लोग ओवर यूज कर लेते हैं, इतनी ज्यादा सिंचाई कर लेते हैं कि कुछ केशिकाएं जो है जमीन के नीचे जो है वो विस्तृत हो जाती हैं और वो केशिकाओं के माध्यम से लवण जो है या नमक जो है वो भूमि पर छा जाए, छा जाता है। तो इससे जो है वो लैंड डिग्रेड होता है या भू निम्नीकरण होता है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये क्वेश्चन का क्रक्स और मीनिंग जो है वो बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। चौथा क्वेश्चन है कि शुष्क कृषि में निम्न में से कौन सी फसल नहीं बोई जाती। हमें बताना है शुष्क कृषि में मतलब आप सीधा सा मतलब यह है ऐसी कृषि जिसमें पानी की जो जरूरत है वो कम लगती है। क्या रागी ज्वार, तो रागी ज्वार मैंने आप लोगों को बताया था भाई मोटे अनाज है। मोटे अनाजों की खास बात तो ये होती है कि इनको एक आध बार बारिश मिले और बहुत कम पानी भी मिले तो भी ये उग जाया करती हैं। तो रागी ज्वार ये मिलेट्स हैं या मोटे अनाज हैं और इनको जो है बहुत कम पानी की आवश्यकता होती है। इसी तरह मूंगफली जो है ना उसको भी बहुत कम पानी की आवश्यकता होती है, लेकिन गन्ना, गन्ना को बहुत ज्यादा पानी चाहिए। गन्ना उष्णकटिबंधीय आर्द्र फसल है, इसलिए इसका जो सही आंसर है वो है गन्ना। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये जो चार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हम लोगों ने डिस्कस किए हैं वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। पांचवा जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो ये है कि निम्न में से कौन से देशों में गेहूं व चावल की अधिक उत्पादकता की किस्में विकसित की गई थी। मैंने आप लोगों को बताया था कि आज़ादी के बाद कंटीन्यूअस फ्रिक्वेंट जो है हमारे देश में अकाल पड़ रहे थे। इवन खा, खाने के जो हमारे देश में लाले पड़े हुए थे हम बाहर के देशों से आयात कर रहे थे। इस कंडीशन में हम लोगों ने डिसाइड किया कि भाई बाहर के देशों से कुछ अच्छी क्वालिटी के बीज जो हैं वो बुलाए जाएं। मैंने एक प्रॉपर स्टोरी भी जो है आप लोगों को बताई थी जब हम ये वाला चैप्टर पढ़ रहे थे, खासकर स्वतंत्रता के बाद किस तरीके से विकास का चरण हुआ कृषि के क्षेत्र में। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि कहां से हम लोगों ने बीज लाए थे, क्योंकि हम लोगों का ईगो भी हर्ट हो गया था। हम लोग जब आयात करते थे तो अमेरिका ने हमें ऐसा गेहूं भेज दिया था जो वहां सुअरों को खिलाया जाता था और उसे लाल गेहूं हम लोग बोलते थे। खैर वो एक अलग स्टोरी थी, लेकिन यहां पर मैं हम लोग मैंने आप लोगों को बताया था कि कहां से गेहूं की अच्छी किस्म और चावल की अच्छी किस्म डेवलप हुई थी, हम यहां लाए थे ताकि प्रति हेक्टेयर जो उत्पादकता है उसमें बढ़ोतरी हो सके। क्या जापान और ऑस्ट्रेलिया में थी वो किस्म? क्या संयुक्त राज्य अमेरिका और जापान में थी? नहीं। मैक्सिको और फिलीपींस में थी या मैक्सिको और सिंगापुर में थी? तो मैंने आप लोगों को बताया था कि मैक्सिको का गेहूं था और फिलीपींस का चावल था, जहां से अच्छी किस्म का जो गेहूं था वो आया था मैक्सिको से और अच्छी किस्म का जो चावल था वो आया था फिलीपींस से। जब ये हमारे देश में आए, हम लोगों ने इसको बोया तो इसकी जो उत्पादकता थी वो परंपरागत परंपरागत जो फसलें थी उनसे कहीं ज्यादा थी। तो हमें फायदा मिला मैक्सिको और मैक्सिको के गेहूं का और फिलीपींस के चावल। उम्मीद करता हूं आप लोगों को पांचों ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो हैं वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। चलिए अति लघुत्तरीय प्रश्न देख लेते हैं। पहला जो प्रश्न है वो ये बोल रहा है कि बंजर भूमि तथा कृषि योग्य व्यर्थ भूमि में अंतर स्पष्ट करें। बंजर भूमि और कृषि योग्य व्यर्थ भूमि में आप लोगों को अंतर बताना है, डिफरेंस जो है वो बताना है। तो पहले नाम से ही यहां पर देखिए स्पष्ट हो रहा है, बहुत चीज रटने की यहां पर नहीं है। <coughs> जैसे कि बंजर भूमि, बंजर भूमि मतलब जहां पर आप कितने भी जतन लगा लीजिए, जितने भी प्रयास कर लीजिए, चाहे आप अच्छी टेक्नोलॉजी अपना लें, चाहे आप बेहतर सिंचाई साधनों को अपना लें, चाहे आप अच्छे बीजों को अपना लें, वो भूमि वापस उपजाऊ भूमि मतलब वहां पर जो है वापस पैदावार नहीं हो सकती, वहां फसलों को नहीं उगाया जा सकता, उसे हम लोग बोलते हैं बंजर भूमि। इसी तरीके से कृषि योग्य व्यर्थ भूमि, पहली बात तो यहाँ नाम से ही देखिए, पहले तो वो भूमि जो है वो व्यर्थ पड़ी हुई है, व्यर्थ पड़ी हुई है, लेकिन वो योग्यता रखती है अपनी किस्में, मतलब वहां पर फसलें जो हैं वो हो सकती हैं। हो सकता है वो भूमि व्यर्थ पड़ी हो, खाली पड़ी हो, लेकिन वो अपने आप में योग्यता रखती हो कि यदि उस भूमि पर अनाज बोया जाएगा तो वो जो है वहां पर अनाज बेहतर तरीके से बोया जा सकता है और जो है अच्छी फसल जो है वहां पर होगी। चलिए हम लोग देख लेते हैं इसका मॉडल आंसर। बंजर भूमि क्या होती है? वह भूमि जो प्रचलित प्रौद्योगिकी, प्रचलित प्रौद्योगिकी का मतलब होता है जो नवीन टेक्नोलॉजी होती है की मदद से कृषि योग्य नहीं बनाई जा सकती। जैसे बंजर भूमि हम लोग इसे बोलते हैं, या पहाड़ी भूभाग जो होता है वहां पर हम कितना भी जतन कर लें हम पेड़ पौधे नहीं उगा सकते, मरुस्थलों में हम लोग कुछ नहीं कर सकते, और खड्ड जो होते हैं उसमें हम, खड्ड मतलब जहां पर बड़े बड़े गड्ढे हो जाते हैं उसमें हम कुछ नहीं कर सकते। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को बंजर भूमि बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। सेकंड आप लोगों से पूछा गया था कि कृषि योग्य व्यर्थ भूमि में, तो कृषि योग्य व्यर्थ भूमि क्या होती है? जिसे भूमि उद्धार तकनीक, भूमि उद्धार तकनीक मतलब हम अच्छा सुधार करें भूमि में या हम अच्छी टेक्नोलॉजी अपनाएं, इस भूमि को हम लोग कृषि योग्य बना सकते हैं। यह वह भूमि है जो पिछले पांच या उससे अधिक वर्षों तक परती या कृषि रहित रहती है। तो ऐसी भूमि को कृषि योग्य व्यर्थ भूमि बोला जाता है जो पांच साल या उससे ज्यादा सालों तक जो है व्यर्थ पड़ी रहती है। ऑब्वियस सी बात है कि जब पांच साल या उससे ज्यादा समय तक कोई भूमि खाली पड़ी रहेगी तो उसमें फसल बोना मुश्किल हो जाएगा, वहां बड़े बड़े पेड़ पौधे जो हैं वो उग जाएंगे। हो सकता है कुछ ऐसे पेड़ पौधे वहां पर उग जाएं जो कृषि की दृष्टि से हानिकारक हो, लेकिन अगर उन्हें उन्हें हम काट दें, भूमि को हम अच्छे तरीके से जोत दें, अच्छे बीजों का यूज करें, अच्छी टेक्नोलॉजी या अच्छी सिंचाई का हम लोग यूज करें, तो वो भूमि जो व्यर्थ पड़ी हुई है वो कृषि योग्य बनाई जा सकती है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निविल बोया गया क्षेत्र तथा सकल बोया गया क्षेत्र में अंतर बताएं। देखिए कितना अच्छा और कंसेप्चुअल क्वेश्चन यहां पर पूछा गया है। अब यहां पर रटकर चीजें आप लोग सॉल्व नहीं कर सकते। हम लोगों ने बहुत अच्छे से ये क्वेश्चन सॉल्व किया था, इवन मैंने फॉर्मूला भी आप लोगों को बताया था। अगर आप लोगों को वो चीज याद है तो फॉर्मूला तुरंत मुझे जो है कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करके बताइए। इस वीडियो को आप लोगों को लाइक करना है, सारी चीजें अगर आप लोगों को समझ में आ रही है तो वीडियो को लाइक करना है, कोई चीज में डाउट हो तो बेहिचक कमेंट कर देना है, ये नहीं सोचना है कि सर क्या सोचेंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है तो इसको शेयर भी आप लोग दोस्तों के साथ कर सकते हैं। तो चलिए, निविल बोया गया क्षेत्र मैंने आप लोगों को बताया था। तो निविल बोया गया क्षेत्र एक ऐसा क्षेत्र होता है जहां पर एक्चुअल में जो हाल ही में एक्चुअल में जो है फसलें बोई जाती हैं या बो, बोई जा रही हैं तो उसे हम लोग बोलते हैं निविल बोया गया क्षेत्र। मतलब इसमें ऐसा नहीं कि यहाँ पर हो सकता है, वहां पर बोई जा सकती है, यदि हम अच्छी टेक्नोलॉजी यूज करें तो हो सकता है, नहीं हो सकता नहीं। एक्चुअल में यदि वहां पर टेक्नोलॉजी या किसी अन्य चीजों की मदद से एक्चुअल में अगर बुआई हो रही है तो उसे हम लोग बोलते हैं निविल बोया गया क्षेत्र। उम्मीद करता हूं आप लोगों को निविल बोया गया क्षेत्र समझ में आ रहा होगा। सकल बोया गया क्षेत्र क्या होता है? सकल बोया गया क्षेत्र ऐसा क्षेत्र होता है जहां पर या तो नवीन में फसल बोई जा रही है, वर्तमान में फसल बोई जा रही है, या फिर पॉसिबिलिटी है, या फिर जिसे हम हिंदी में बोलते हैं संभावना है। तो यहां पर संभावनाओं को भी क्या होती है, जगह मिलती है। तो संभावनाएं जो होती हैं भूमि में उसको भी यहां पर जगह मिलती है। अब आप पूछेंगे सर संभावनाएं कौन सी भूमि में होती हैं? भाई ऐसी भूमि जो हमने पिछले वाले क्वेश्चन में डिस्कस किया था कि व्यर्थ पड़ी हुई है, लेकिन उसको हम लोग यूज तो कर सकते हैं खेतीबाड़ी में। तो कृषि योग्य व्यर्थ भूमि, इसमें संभावना है खेती या फसल जो है उगाने की। इसी तरीके से परती भूमि, अब परती भूमि में मैंने आप लोगों को बताया था कि दो तरीके की होती है, एक होती है वर्तमान परती भूमि और एक होती है पुरातन परती भूमि। वर्तमान परती भूमि मैंने आप लोगों को बताया था जो एक साल या उससे कम समय तक खाली पड़ी रहती है तो उसे हम लोग बोलते हैं वर्तमान परती भूमि। जनरली किसान क्या करते हैं, एक फसल लेते हैं और एक सीजन में उसको क्या कर देते हैं, खाली छोड़ देते हैं, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, वर्तमान परती भूमि। ऐसी भूमि जो एक से पांच साल तक खाली पड़ी रहती है उसे हम लोग बोलते हैं पुरातन परती भूमि। और अगर पांच साल से ज्यादा कोई भूमि खाली पड़ी रहती है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, कृषि योग्य व्यर्थ भूमि। तो ये इतने आसान क्वेश्चंस हैं, लेकिन अगर अगर आप लोगों ने वीडियो अच्छे से नहीं देखी है तो ये आप लोगों को बिल्कुल भी समझ में नहीं आने वाले। चलिए हम लोग देख लेते हैं। वह भूमि जिस पर फसलें उगाई व काटी जाती हैं उससे निविल बोया गया क्षेत्र अथवा शुद्ध बोया गया क्षेत्र जो है कहा जाता है। तो यहां पर एक वर्ड जो है इंग्लिश में आप लोग याद रखिएगा, इसे हम लोग बोलते हैं नेट। क्या बोलते हैं, नेट। नेट का मतलब होता है सब जोड़ घटाकर जो सारी चीजें होती है, नेट एक्चुअल में कितना जहां पर फायदा हो रहा है, या हम हम लोग इस हम लोग इकोनॉमिक्स में पढ़ते हैं कि नेट प्रॉफिट कितना हो रहा है, तो एक्चुअल में जो हमें एक्चुअल में जो कंडीशन होती है उसे हम लोग बोलते हैं नेट। और यहां पर एक ग्रॉस, इसका क्या मतलब होता है, ग्रॉस। ग्रॉस में हो जाती है सारी चीजें कलेक्टिव, जो पॉसिबिलिटी वाली चीजें होती है वो भी यहां पर हम ऐड कर देते हैं। तो यह कुल बोया गया क्षेत्र है, इसमें एक बार से अधिक बार बोए गए क्षेत्रफल को उतनी ही बार जोड़ा जाता है जितनी बार उस पर फसल उगाई जाती है। इस तरह सकल बोया गया क्षेत्र शुद्ध बोए गए क्षेत्र से अधिक होता है। तो भैया यहां पर तो आप जितनी बार फसल बोएंगे सभी को काउंट करेंगे ही, और ऑब्वियस सी बात है सकल बोया गया क्षेत्र जो है वो शुद्ध बोए गए क्षेत्र या निविल बोए गए क्षेत्र से अधिक होगा। क्यों? क्योंकि ग्रॉस जो वैल्यू होगी या सकल जो वैल्यू होगी उसमें सारी चीजें होंगी, मतलब उसमें नेट क्षेत्र तो शामिल होगा ही, नेट मतलब निविल क्षेत्र तो शामिल होगा ही, और निविल क्षेत्र के अलावा जो भूमि हम लोग यूज कर सकते हैं, जैसे वो व्यर्थ पड़ी हो, कृषि योग्य व्यर्थ भूमि, या परती जो भूमि पड़ी हो, उसे भी हम लोग ऐड कर लेते हैं। इसीलिए जो है सकल बोए गए क्षेत्र में शुद्ध बोए गए क्षेत्र जो है वो शामिल होता है, और सकल बोए गए क्षेत्र की वैल्यू शुद्ध बोए गए क्षेत्र, शुद्ध को मतलब आप लोग याद रखिएगा निबिल भी बोलते हैं, निबिल गए बोले बोए गए क्षेत्र से उसकी वैल्यू जो है वो अधिक होती है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को क्वेश्चन जो है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन बोल रहा है कि भारत जैसे देश में गहन कृषि नीति अपनाने की आवश्यकता क्यों है। पहली बात तो भारत जैसे देश क्यों बोल रहे हैं, पहली चीज तो आप लोगों को यह समझानी पड़ेगी। भाई भारत जैसे देश इसलिए बोल रहे हैं कि भारत कैसा देश है, विकसित देश तो है नहीं, भारत एक विकासशील देश है। भारत में खाद्यान्न की बहुत ज्यादा दिक्कत है। अब जाकर हम आत्मनिर्भर हुए हैं, लेकिन पहले हमें खाद्यान्न क्या करना पड़ता था, आयात करना पड़ता था। तो भारत में खाद्यान्न की बहुत ज्यादा आवश्यकता है, भारत की जनसंख्या बहुत ज्यादा है, भारत की बहुत ज्यादा जनसंख्या गरीब है और इवन खेती पर डिपेंडेंट जनसंख्या भी बहुत ज्यादा है। तो ये सब फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से गहन कृषि नीति अपनाने की आवश्यकता है। अब अगर आप लोगों को गहन कृषि नीति ही नहीं पता तो सारी कोई मतलब नहीं है, क्वेश्चन आप लोग अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे। तो गहन कृषि का मतलब होता है जहां पर एक साल में दो या तीन जो है फसलें ले ली जाती हैं, उसे हम लोग बोलते हैं गहन कृषि। यदि आप एक साल में एक ही फसल बो रहे हो तो उसे हम गहन कृषि नहीं बोलेंगे। दो या तीन फसलें अगर आप एक, एक सीजन में ले रहे हो, एक सीजन बोल रहा हूं, एक साल में ले रहे हो, तो उसे हम लोग जो है गहन कृषि, गहन कृषि जो है वो बोल सकते हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को क्वेश्चन का सेंस जो है वो समझ में आ रहा होगा। देखिए मैं क्वेश्चन यहां पर लिखता हूं ना, तो सबसे पहले आप लोगों को क्वेश्चन पॉज करके अगर डिस्क्रिप्टिव डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है तो कोशिश करिए कि उसका मॉडल आंसर आप लिखें पेन कॉपी में, क्योंकि बोर्ड परीक्षाओं में इतना सोचने का समय नहीं रहता। यहां आप राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे तब वहां बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे पाएंगे। अगर आप नहीं लिख पा रहे हैं तो कम से कम मन में, माइंड में तो सोचिए स्क्रीन पॉज करके। आप डायरेक्ट ही अगर यहां पर आंसर देख लेंगे तो उसका फायदा आप लोगों को बहुत ज्यादा नहीं मिलेगा। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है अभी, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। भारत में निविल बोए गए क्षेत्र में बढ़ोतरी की संभावनाएं सीमित है। मतलब भारत में देखिए निविल बोया गया क्षेत्र मतलब जहां पर एक्चुअल में बुआई हो रही है उसमें बढ़ोतरी की संभावनाएं बहुत ज्यादा सीमित है, क्योंकि आप कितनी बार बोओगे, क्षेत्र तो सीमित है ना जिसमें एक्चुअल में बुआई और कटाई हो रही है। अतः भूमि बचत प्रौद्योगिकी विकसित करना आज अत्यंत आवश्यकता है, मतलब टेक्नोलॉजी विकसित करना आज के समय में बहुत ज्यादा आवश्यक है। इसमें प्रति इकाई भूमि में फसलों की उत्पादकता बढ़ाने पर जोर दिया जाए। साथ ही गहन कृषि भूमि से एक वर्ष में अधिकतम फसलें जो हैं वो उगाई जाती हैं। तो हम लोग क्या करें, या अब देखिए निविल जो भूमि है उसमें तो बढ़ोतरी की संभावना ही नहीं है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, तो एक सॉल्यूशन ये है कि पर हेक्टेयर, प्रति हेक्टेयर उत्पादकता जो है वो बढ़ा ली जाए। प्रति हेक्टेयर उत्पादकता का क्या मतलब है, प्रति हेक्टेयर उत्पादकता का मतलब है कि भाई एक जो प्रति हेक्टेयर खेत है, एक इकाई क्षेत्रफल खेत है, उसमें पहले दो जो बोरी गेहूं निकल रहे थे, अब दो बोरी की जगह हम लोग कोशिश करें कि वहां से पांच बोरी जो है गेहूं निकले। तो इसी को बोलते हैं प्रति हेक्टेयर उत्पादकता। तो उत्पादकता बढ़ाने की बहुत ज्यादा आवश्यकता है। साथ ही आवश्यकता है भू गहन भू उपयोग की, मतलब एक साल में हम लोग कोशिश करें कि दो या दो से ज्यादा फसलें जो हैं वो खेत में ले सकें, तभी जो है इस देश का कल्याण जो है वो सुनिश्चित हो सकता है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये क्वेश्चन जो है वो बहुत अच्छे से समझ में आ गया। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हो गया है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शुष्क कृषि तथा आर्द्र कृषि में अंतर बताइए। देखिए शुष्क कृषि और आर्द्र कृषि नाम से ही स्पष्ट है, जो गर्मी वाली फसलें हैं मतलब उसे हम लोग क्या बोलते हैं, शुष्क कृषि, और जहां पर बहुत ज्यादा पानी गिरता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं आर्द्र कृषि। तो शुष्क कृषि और आर्द्र कृषि में यही डिफरेंस है। तो शुष्क का मतलब आप लोगों को पता होना चाहिए, तो मैंने आप लोगों को बताया था जो की टर्म इस क्वेश्चन में याद करने वाली थी वो ये मैंने बताया था कि भाई जहां 75 सेंटीमीटर से कम बारिश होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, शुष्क कृषि बोलते हैं। तो शुष्क कृषि, यह कृषि भारत के उन शुष्क भूभागों में की जाती है जहां वार्षिक वर्षा 75 सेंटीमीटर से भी कम होती है। अब ये वाली जो लाइन है ना, अगर आप लोगों ने ये लाइन नहीं लिखी तो शुष्क कृषि की डेफिनेशन पूरी तरीके से गलत हो जाएगी, भले ही आप जितना सही लिख दें, भले ही आप एग्जाम्पल सारे सही लिख दें, लेकिन ये नहीं पता है मतलब एग्जामिनर को लगेगा कि आप पढ़कर नहीं आए। तो एक साल में 75 सेंटीमीटर से कम अगर बारिश होती है तो उसे हम लोग वहां पर जो खेती की जाती है, वहां पर खेती की जाती है, उसे हम लोग शुष्क कृषि बोलते हैं। इन क्षेत्रों में शुष्कता को सहने में सक्षम जो फसलें होती है, खासकर कौन से मोटे अनाज जैसे रागी हो गया, बाजरा हो गया, मूंग, चना, ज्वार जो है, ऐसी फसलें जो हैं वहां पर उगाई जाती हैं। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को शुष्क कृषि का मतलब समझ में आ गया होगा। अब आर्द्र कृषि समझते हैं। इन क्षेत्रों में वे फसलें उगाई जाती हैं जिन्हें पानी की अधिक आवश्यकता होती है। पानी की अधिक आवश्यकता किन फसलों को होती है? तो भाई चावल, चावल मैंने आप लोगों को बताया था खरीफ की फसल है, खरीफ की फसल है जो जून जुलाई में बोई जाती है। तो चावल, जूट, गन्ना, ये अधिक वर्षा के कारण ये क्षेत्र बाढ़ व मृदा अपरदन का सामना करते हैं। तो आर्द्र कृषि जहां पर होती है वहां पर क्या होता है कि पहली बात तो बारिश में ये खेती की जाती है, तो वहां पर जनरली देखा गया है कि मृदा अपरदन होता है, सॉइल इरोजन होता है और वहां पर बाढ़ यानी फ्लड का खतरा बना रहता है। जब हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे तो वहां पर आप लोगों ने देखा होगा गन्ना का एग्जाम्पल था, वो गन्ना ही उसका आंसर था। मैंने आप लोगों को बताया था कि इनमें से शायद ये क्वेश्चन था कि इनमें से कौन सी जो फसल है जो शुष्क क्षेत्रों में या आर्द्र क्षेत्रों में बोई जाती है, तो वहां आप लोगों ने देखा था ये वाला। तो इस तरीके से जो है सारे क्वेश्चंस जो होते हैं वो कोरिलेटेड भी होते हैं। अगर आप बहुत अच्छे से पढ़ते हैं तो सारी चीजें क्लियर आराम से होते हुए चलती हैं। ठीक है, अब देखिए हम लोगों को यहाँ पर दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को सॉल्व करना है। अति लघु उत्तरीय प्रश्न हम लोगों ने बहुत अच्छे से सॉल्व कर लिए हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को सारी बातें बहुत अच्छे से क्लियर हो रही होंगी। चलिए क्वेश्चन पूछा गया है, भारत में भू संसाधनों की विविधता या भू संसाधनों की विभिन्न प्रकार की पर्यावरणीय समस्याएं कौन सी हैं, उनका निदान कैसे किया जाए। तो हमें भू संसाधनों की विभिन्न प्रकार की समस्याएं बतानी है। और भू संसाधन इसका मतलब तो आप लोगों को पता है, ऐसी कोई चीज जो इंसानों के काम आए उसे हम संसाधन यानी क्या बोलते हैं, रिसोर्स। भूमि भी एक संसाधन है। अब इस संसाधन में कौन सी पर्यावरणीय समस्याएं जो है वो विद्यमान है और उसका निदान हम लोग किस प्रकार करेंगे। जब मैंने आप लोगों को समस्याएं बताई थी, जब हम लोग लॉन्ग वीडियोज डिस्कस कर रहे थे, तो मैंने आप लोगों से बहुत अच्छे से कहा था, यदि आप लोग समस्या बहुत अच्छे से जानते हैं तो वही जो होता है उसका समाधान होता है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है खासकर चैप्टर से संबंधित, तो पहले चैप्टर से संबंधित वीडियो देखें, तभी जो है आप लोगों को इसका आंसर जो है वो क्लियर होगा। देखिए क्या बोला गया है, भारत में भू संसाधनों का निम्नीकरण एक गंभीर समस्या है जो कि कृषि विकास की दोषपूर्ण नीतियों के कारण उत्पन्न हुई है। तो कृषि विकास या Agriculture डेवलपमेंट की जो हम लोगों की फॉल्स जो पॉलिसीज हैं या दोषपूर्ण जो नीतियां हैं उसके कारण जो है भूमि का निम्नीकरण जो है वो हो रहा है। भूमि संसाधनों का निम्नीकरण एक गंभीर समस्या इसलिए भी है क्योंकि इससे मृदा की उर्वरता क्षीण हो गई है। अब जो हम लोगों की लैंड जो है या भूमि जो है वो डिग्रेड हो रही है, निम्नीकृत हो रही है, तो इसके कारण जो है मृदा की जो उर्वरता है या फर्टिलिटी जिसको हम लोग बोलते हैं वो भी क्या हो रही है, क्षीण हो रही है। क्योंकि उर्वरता अगर क्षीण होगी तो फसलें कैसे उगेंगी। यह समस्या विशेषकर सिंचित क्षेत्रों में अधिक भयावह है। मतलब ऐसे क्षेत्र जो सिंचित हैं, सिंचित है तो भाई सिंचाई के साधन तो पर्याप्त मात्रा में है, और वो भूमि अगर डिग्रेड हो जाती है तो फिर हमारे लिए खतरा ज्यादा है, क्योंकि अब हम खेती कहाँ करेंगे, क्योंकि वैसे ही भारत में सिंचित क्षेत्र बहुत कम है। इसके कारण अगर हम लोग देखें, क्योंकि कारण ही हम लोगों से पूछे गए थे और निदान भी, तो पहले कारण देख लेते हैं। तो कारण क्या है? कृषि भूमि का एक बड़ा भाग जलाक्रांतता, लवणता तथा मृदा क्षारता के कारण बंजर हो चुका है। तो कृषि भूमि का एक, भारत में आप लोगों को पता है अलग अनेक तरह की विविधता पाई जाती है। कहीं पर सूखा पड़ रहा है तो कहीं पर बाढ़ आ रही है। तो जहां पर पानी अधिक होता है, तो जहां पर पानी अधिक होता है उसको हम लोग बोलते हैं जलाक्रांतता। पानी जब अधिक होता है ना, तो मैंने आप लोगों को बताया कि केशिकत्व के माध्यम से लवणता जो है जो ऊपर आ जाती है, नमक की एक परत जो है भूमि पर चढ़ जाती है, इसी को हम लोग बोलते हैं लवणता। तो इससे क्या होता है, मृदा में क्षारता जो है या जो क्षारता मतलब इसका जो पीएच स्केल, पीएच स्केल में आप लोगों को पता है जीरो से सेवन और सेवन से जैसे ही आप ऊपर जाएंगे फोर्टीन की तरफ तो उसे हम क्षार बोलते हैं, जिसे हम लोग बेस बोलते हैं। तो बेस उसका बढ़ जाता है भूमि का, और जो भूमि है उसमें साल्टिफिकेशन या हम लोग बोलते हैं लवणता जो है भूमि की, नमक का जो पार्ट है वो बढ़ जाता है। और होता क्यों है जनरली, ज़्यादा सिंचाई करने से, ज़्यादा सिंचाई करने से, या फिर ऐसे क्षेत्र जो हमेशा पानी से भरे रहते हैं। तो पहला तो ये समस्या जो है हम लोगों ने ये डिस्कस कर ली कि अनेक जगह जो क्या होता है वो पानी भरा रहता है या सिंचित बहुत ज़्यादा आप एरिया कर देते हैं तो समस्या देखने को मिलती है।
दूसरा जो आ, आ, समस्या है वो ये, अब तक लगभग 80 लाख हेक्टेयर भूमि लवणता व क्षारता से कुप्रभावित हो चुकी है तथा 70 लाख हेक्टेयर भूमि जलाक्रांतता के कारण अपनी उर्वरता खो चुकी है। तो अभी तक एक्चुअल में अगर हम लोग कंडीशन की बात करें तो एक्चुअल में कंडीशन क्या है कि 80 लाख हेक्टेयर भूमि लवणता और क्षारता से कुप्रभावित हो चुकी है। मतलब 80 लाख एक बड़ा फिगर होता है और वो जो है वहां पर लवणता मतलब नमक जो है भूमि पर फैल चुका है और बेस जो है या जिसे हम लोग बोलते हैं क्षारता जो है वो भूमि पर फैल चुकी है तथा 70 लाख हेक्टेयर भूमि जलाक्रांतता के कारण अपनी उर्वरता जो है वो खो चुकी है। तो ये डेटा जो है वो बहुत ज़्यादा भयावह है, क्योंकि हमारे देश में ये हम लोगों ने डिस्कस कर चुके हैं कि वैसे ही निबिल बोए गए क्षेत्र बहुत कम है। ऐसे में ये अगर पिक्चर हमारे सामने आती है तो बहुत ज़्यादा हम लोग हम लोग को समस्या का सामना करना पड़ता है। और समस्या क्या है, कीटनाशकों, रसायनों के व रासायनिक उर्वरकों के अत्यधिक प्रयोग से मृदा परिच्छेदिका में जहरीले तत्वों का सांद्रण बढ़ा है। अब देखिए, मृदा परिच्छेदिका जिसे इंग्लिश में बोला जाता है सॉइल प्रोफाइल, आप लोगों को पता है कि मृदा जो है वो ऐसा नहीं है कि एक जैसी उसमें परतें पाई जाती हैं। आप लोगों ने छोटी क्लास में नाइन टेंथ में पढ़ा होगा, अलग अलग परतें मृदा में पाई जाती है, ए बी सी डी। हम लोग ए बी सी डी का नाम आप लोगों ने सुना होगा, अलग अलग बुक में अलग अलग नाम देते हैं, जैसे ए परत, बी परत, सी परत, अलग अलग नाम देते हैं। तो आप लोगों को पता है पौधा अगर यहाँ पर उग रहा है तो पानी अगर जाता है तो कहाँ तक जाता है। खैर, ये डायग्राम मैं आप लोगों को सॉइल प्रोफाइल या मृदा परिच्छेदिका नहीं समझा रहा हूं। हम लोगों को चीजें क्या समझनी है कि जब हरित क्रांति हमारे देश में आई थी तो हरित क्रांति आने से तो मैंने आप लोगों को बताया था फसलों को आदत हो गई थी बहुत ज्यादा उर्वरक और बहुत ज्यादा कीटनाशकों को उपभोग करने की। जब आप फसल में बहुत ज्यादा कीटनाशक डालेंगे, बहुत ज्यादा उर्वरक यदि आप फर्टिलाइजर डालेंगे तो इससे भूमि तो डिग्रेड होगी ही, साथ ही साथ फसलों की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है, आज आप एक यूरिया डाल रहे हैं, आपको दस पाँच साल बाद जो है उसी फसल के लिए दस यूरिया जो है डालना पड़ेगा, क्योंकि एक यूरिया की आदत उस फसल को हो चुकी है। तो दिक्कत यही है कि हानिकारक कीटनाशकों और रसायनों के कारण जो है मृदा परिच्छेदिका में इन जहरीले तत्वों का सांद्रण, सांद्रण मतलब हम लोग बोलते हैं कि कंसंट्रेशन जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। तो ये हमारे स्वास्थ्य के लिए भी हानिकारक है और मृदा यानी भू भूमि जो है उसके लिए तो हानिकारक है ही। अब नेक्स्ट दिक्कत क्या है, सिंचित क्षेत्रों के फसल प्रतिरूप में दलहन का विस्थापन हो चुका है। मतलब अब देखिए, मैंने आप लोगों को बताया था किसान जो है ना वो पीछे पड़ चुके हैं कि हम गेहूं और चावल, गेहूं और चावल यही बोएंगे। जब दाल आप नहीं बोओगे तो दिक्कत तो यह है कि दाल में क्या होता है, प्रोटीन होता है, प्रोटीन होता है तो वो आपके स्वास्थ्य के लिए जो होता है बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है। अब आप बार बार अगर कार्बोहाइड्रेट यानी गेहूं चावल ही बोगे तो पहली बात तो इससे डाइवर्सिटी हमारे फूड में नहीं आ पाएगी, ये जो दाल है वो बहुत ज़्यादा महंगी हो जाएगी क्योंकि इसका इसकी पैदावार कम होगी, और दूसरी बात हमारी भूमि जो है वो डिग्रेड हो जाएगी, क्योंकि मैंने आप लोगों को बता चुका हूं कि भूमि में अलग अलग फसलें बोने से जो भूमि के उर्वरक तत्व हैं या भूमि में जो बैक्टीरिया या जो भी चीज़ें हैं जो भूमि की उर्वर उर्वरता को बढ़ाती हैं वो बराबर बने रहते हैं।
तो सिंचित क्षेत्रों के फसल प्रतिरूप में दलहन का विस्थापन हो चुका है तथा वहां बहुफसलीकरण में बढ़ोतरी से पड़ती भूमि का क्षेत्र कम हुआ है। मतलब हम लोग क्या करते हैं, पहली बात तो दाल नहीं उगाते हैं, और हम बहुफसलीकरण मतलब बहुत सारी फसलें उगाते तो हैं लेकिन हम कभी भी भूमि को खाली नहीं छोड़ते। भूमि को खाली छोड़ना भी एक बहुत बढ़िया उपाय है, जो एक प्राकृतिक उपाय है जिससे भूमि की उर्वरता जो है वो बढ़ती है। अब आप बोलेंगे सर अभी आप बोल रहे थे कि हम लोगों को गहन कृषि अपनाने की आवश्यकता है और अब अब आप बोल रहे हैं कि भूमि को पड़ती छोड़ने की आवश्यकता है। भाई गहन कृषि अपनाने की आवश्यकता है, लेकिन गहन कृषि में ऐसा नहीं कि आप एक ही एक फसल बार बार उगाओ। आप लोगों को ऐसी डाइवर्सिफाइड फसलों की आवश्यकता है। जैसे मान लीजिए गेहूं चावल उगाया, उसके लिए अलग बैक्टीरिया, अलग उर्वरक या चीजें या उर्वरक तत्व जो है जमीन में होने चाहिए। अब आप बदल के कोई दूसरी फसल उगाओ ताकि उस जमीन से अब गेहूं चावल के लिए जो उर्वरक तत्व हैं वो अवशोषित ना हो, कोई दूसरे तत्व अवशोषित हो। जब इस तरीके का साइकिल चलता है ना तो भूमि की उर्वरता बनी रहती है। लेकिन आप एक ही जैसी फसलें उगाते हो तो भूमि की उर्वरता का लॉस होता है। तो मैं क्या बोल रहा हूं कि बहुफसलीकरण में बढ़ोतरी से पड़ती भूमि का क्षेत्र कम हुआ है, मतलब अब हम भूमि को खाली नहीं छोड़ रहे हैं, जिससे भूमि में पुनः उर्वरता पाने की जो प्राकृतिक प्रक्रिया है वो अवरुद्ध हुई है। तो ये हमारे कुछ नेगेटिव चीजें हैं जिनके कारण जो है वो प्रभावित हो रहे हैं। हम लोगों को ये सब चीजों का ध्यान रखना है। उष्णकटिबंधीय आर्द्र क्षेत्रों में जल द्वारा मृदा अपरदन तथा शुष्क व अर्धशुष्क क्षेत्रों में वायु अपरदन एक आम समस्या है। हम लोग समस्या का जिक्र कर रहे हैं, पहले समस्या ही हम लोगों को बतानी है, पहले फिर समाधान देखेंगे। तो उष्णकटिबंधीय आर्द्र क्षेत्रों में जब जहां पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है, बारिश होती है मतलब जो क्षेत्र बहुत ज़्यादा आर्द्र होते हैं वहां पर दिक्कत ये है कि वहां पर जल द्वारा मृदा अपरदन होता है, वहां पानी द्वारा सॉइल इरोजन हो जाता है। और जो जगह बहुत ज़्यादा सूखी होती है, सूखी जगह को हम लोग बोलते हैं शुष्क जगह, तो वो जो जगह बहुत ज़्यादा सूखी होती है, जो बहुत ज़्यादा शुष्क होती है, वहां पर अपरदन किसके द्वारा हो जाता है, वायु के द्वारा हो जाता है। तो अपरदन या इरोजन जो है अपने आप में एक बुरी चीज़ है, और वो चाहे मृदा जो वो चाहे जल द्वारा हो चाहे वो वायु द्वारा हो, दोनों ही किसी के भी द्वारा जो है वो हानिकारक होता है। तो ये अपरदन या इरोजन जो है हमारे लिए एक बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि आप लोग आप लोगों आप लोगों ने एक चीज़ कभी नोटिस नहीं की होगी, मिट्टी जो बनती है ना, मिट्टी जिसे हम उपजाऊ मिट्टी बोलते हैं ना, ये लाखों करोड़ों साल बाद जो है वो बनती है। मिट्टी बहुत ज़्यादा मुश्किल से बनती है, बहुत लाखों करोड़ों साल बाद इस तरीके से प्रक्रिया ज़मीन की होती है या तत्व उसमें जो आते हैं या उर्वरता उसमें आती है, वो हम कृत्रिम प्रक्रिया द्वारा या आर्टिफिशियल तरीके से बना ही नहीं सकते। मिट्टी लाखों करोड़ों सालों तक जीव जंतुओं के, वनस्पतियों के विघटन का क्या होती है, परिणाम होती है। कभी मृदा निर्माण की प्रक्रिया समझिएगा। तो इसलिए मृदा जो है वो एक बहुत महत्वपूर्ण संसाधन है। ऐसे में अगर अपरदन के द्वारा, कटाव के द्वारा, वायु के द्वारा मिट्टी एक जगह से दूसरी जगह बहकर चली जाती है ना, तो ये बहुत बड़ा लॉस होता है हमारे लिए। इसलिए मिट्टी की जितनी ज़्यादा इज्जत हमें करनी चाहिए हम उतना नहीं करते। आप लोगों ने ध्यान दिया होगा शहरों में अगर लोगों को गार्डनिंग वगैरह का शौक होता है तो गार्डनिंग वगैरह के लिए जो पौधे होते हैं वो तो मिल जाते हैं, लेकिन जब हम गमले में मिट्टी डालने की बारी आती है तो हमें दूर दूर तक मिट्टी दिखाई नहीं देती। आप भी जो लोग शहरों में होंगे कभी आपने आपने आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि गमले में हमें कोई पौधा लगाना है तो पौधा तो जो है नर्सरी से आप ले आएंगे, जनरली बिकते भी रहते हैं, लेकिन मिट्टी कहाँ से लाएंगे? पौधे में तो मिट्टी जो आप खरीद कर लाएंगे वो तो थोड़ी सी रहेगी, गमले में शिफ्ट करने के लिए आपको ज़्यादा मिट्टी की आवश्यकता होगी। तो आप लोग क्या करेंगे भाई, नर्सरी में जाएंगे, आप लोगों को मिट्टी खरीदना पड़ेगा। इवन ये तक हालत है कि मिट्टी जो है वो बहुत ज़्यादा उपजाऊ है और बहुत महत्वपूर्ण संसाधन है, इसलिए तो चैप्टर का नाम क्या है, भू संसाधन। ठीक है, अब देखिए ये हम लोगों ने समस्याओं का जिक्र किया, समाधान के ऊपर देख लेते हैं। ऊपर वर्णित सभी समस्याओं का निदान हम उपयुक्त प्रौद्योगिकी व तकनीक विकसित करके कर सकते हैं। अगर हम उपयुक्त टेक्निक या टेक्नोलॉजी जो है वो विकसित करें तो हम इन सभी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। साथ ही समस्याओं को जन्म देने वाली क्रियाकलापों को नियंत्रित करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब समस्याओं को जन्म देने वाले क्रियाकलाप, तो वही मैंने आप लोगों को बोला था, जो समस्या है वही अपने आप में समाधान है। जैसे समस्या क्या थी, समस्या थी कि भाई बहुत ज़्यादा सिंचाई करते हैं जिससे जो होता है भूमि में लवणी लवणीकरण जो है वो बढ़ जाता है। भाई सिंचाई जो है वो कम करो, आप क्षेत्रों को जो है जो जल भराव वाले क्षेत्र हैं उनको क्या करो, खाली करो आप। फिर जैसे कि समस्या और क्या थी, समस्या ये है कि कीटनाशक और रसायनों का हम लोग बहुत ज़्यादा उपयोग कर रहे हैं, तो समाधान क्या हो जाएगा कि कीटनाशकों और रसायनों का इस्तेमाल जो है वो कम से कम किया जाए, जैविक खेती जैविक खेती जो है उसको बढ़ावा दिया जाए। तो उम्मीद करता हूं आप लोग ये चीज़ें, ये कॉन्सेप्ट जो है बहुत आसानी से समझ में आ रहे होंगे। जो समस्या है वही अपने आप में समाधान है, समस्याओं पर फोकस करना है और याद कुछ नहीं रखना है। इसी को वर्ड अगर हम चेंज कर देंगे, ये चीज़ें अगर हम बदल देंगे तो अपने आप जो है वो हम लोग का आंसर तैयार हो जाएगा। तो हम लोगों का ये वाला क्वेश्चन बहुत अच्छे से कंप्लीट हो गया है। सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। भारत में स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात कृषि विकास की महत्वपूर्ण नीतियों का वर्णन करें। मतलब जब हमारे देश को 1947 में आज़ादी मिल गई थी तो हम लोगों को फोकस करना है कि 1947 के बाद Agriculture डेवलपमेंट के क्षेत्र में या कृषि विकास के क्षेत्र में हम लोगों ने क्या प्रयास किए हैं, ये बात हमें याद रखने की आवश्यकता है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा एक चीज़ और, जब हम Agriculture डेवलपमेंट की बात करते हैं तो कुछ लोग भावनाओं में बह के 1947 के पहले की चीज़ें बता देते हैं, हमें बतानी है 1947 की बाद वाली, पता नहीं चलता है, इसलिए मैंने आप लोगों को पहले ही सचेत जो है वो कर दिया है। स्वतंत्रता प्राप्ति से पहले भारतीय कृषि एक जीविकोपार्जी अर्थव्यवस्था थी। अगर हम पहले की बात करें ना तो हमारी जो कृषि थी वो जीविकोपार्जी थी। अब जीविकोपार्जी क्या होती है, मतलब हम उतना ही पैदा करते थे जितना हमारे पेट को जरूरत है। हम लोगों को इससे मतलब नहीं है कि भूमि से फायदा हो रहा है, खेती से फायदा हो रहा है, नहीं हो रहा है, कोई मतलब नहीं है। हम लोगों का निर्यात पे तो फोकस था ही नहीं उतना कि जो हमारे परिवार का पेट भर जाए, हमें फायदे से कोई मतलब नहीं था। तो उसी को हम लोग बोलते हैं जीविकोपार्जन या जीविकोपार्जी अर्थव्यवस्था।
स्वतंत्रता प्राप्त, प्राप्ति के बाद सरकार का मुख्य उद्देश्य खाद्यान्नों का उत्पादन बढ़ाना था। अब स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद सरकार का मेन फोकस क्या है कि हमें तो भैया खाद्यान्नों का उत्पादन बढ़ाना है, क्योंकि जनसंख्या अब तेजी से बढ़ रही है, लोग भूखमरी के शिकार हैं, हम लोगों को खाद्यान्न जो है वो आयात करना पड़ रहा है। तो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद सरकार का उद्देश्य क्या था कि भाई खाद्यान्नों का उत्पादन जो है, प्रोडक्शन जो है वो बढ़ाया जाए, जिसके लिए उन्होंने क्या प्रयास किए, जो प्रयास किए वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। ये सारे प्रयास हम लोगों ने जब हम लोग बहुत अच्छे से चैप्टर को समझ रहे थे ना, कृषि विकास वाला topic I think second last he topic है, उस टॉपिक में हम लोगों ने इन बातों को बहुत विस्तार से समझा है। आज उन्हीं बातों पर मैंने आप लोगों को वहाँ भी बताया था कि जब हम लोग वहां पर डिस्कस कर रहे थे कि उससे एक बड़ा दीर्घोत्तरीय प्रश्न बनने की संभावना बहुत ज्यादा है। और आप लोग यकीन करिए ये जो क्वेश्चन है वो वेरी आईएमपी है, वेरी आईएमपी, क्योंकि इसमें जो है ना पूरे चैप्टर का जो क्रक्स है वो आ जाता है। पहला, पहली चीज जो हम लोगों को की, जो हम लोग, हम जो सरकारों ने की आज़ादी के बाद, कि व्यापारिक फसलों के स्थान पर खाद्यान्न फसलों को उगाया। अब देखिए व्यापारिक फसलें कौन कौन सी होती हैं, मैंने आप लोगों को बताया था। देखिए अंग्रेज हमारे देश में आए तो उन्हें हमारा पेट भरने से थोड़ा मतलब था, उन्हें ऐसा भी मतलब नहीं था कि भाई हम भुखमरी से मरें या हमारी, हमारे पास खाने के लिए आजा अनाज हो या ना हो, उन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं था। उन्हें मतलब था हमारे उनके प्रॉफिट से। प्रॉफिट काहे से मिलता उनको? उनको प्रॉफिट मिलता कपास से, कॉटन से, क्योंकि हमारे यहाँ से वो कपास ले जाते थे, वहां से वस्त्र जो है वो बनाते थे और वापस इंडिया में आकर बेच देते थे। तो इस तरीके से दो बार इंडिया को लूटते थे। एक तो रॉ मटेरियल यानी कच्चा माल हमारे देश से ले जाते थे और पक्का माल जैसे कि कपास ले गए, वहां से जीन्स शर्ट बनाई और वापस से इंडिया में बेच दिया। तो दो बार लूट लिया ना, तो उन्हें तो दो बार इंडिया को लूटना था। ऐसे में गेहूं चावल का यूज वो करते करेंगे नहीं, क्योंकि गेहूं चावल तो उनके यहाँ भी बहुत हो रहा है, वो कहीं से ले आ रहे हैं एंड सो ऑन। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन उनको ज़रूरत थी कपास की, उनको ज़रूरत थी मसालों की, उनको ज़रूरत थी नकदी फसलों की जैसे कि गन्ना की, उनको फसल थी, उनको ज़रूरत थी नारियल की, उनको ज़रूरत थी तंबाकू की, उनको ज़रूरत थी चाय की, उनको ज़रूरत थी कॉफ़ी की। उनको गेहूं चावल दाल से मतलब नहीं था। इसलिए उन्होंने व्यापारिक फसलों पर बहुत ज़्यादा फोकस किया और व्यापारिक फसलों पर बहुत ज़्यादा फोकस किया, इसीलिए जो थी खाद्यान्नों की कमी हो गई। इसलिए आप लोगों ने हिस्ट्री में पढ़ा होगा कि नील आंदोलन हो रहा है, अंग्रेज बहुत ज़्यादा नील, इंडिगो फार्मिंग जो है या नील की खेती को बढ़ावा दे रहे हैं। और नील के साथ दिक्कत क्या है पता है आपको? इंडिगो, अरे आप लोगों ने दो बूंद उजाला नील जो हम व्हाइट कपड़ों में डालते हैं, और आप लोगों ने देखा होगा आपकी मम्मी लोग जो हैं स्कूल ड्रेस में जो है वो नीले ड्रॉप डाल देती होंगी और आपकी जो व्हाइट ड्रेस है वो भयंकर नीली हो जाती होगी। खैर आजकल जो है मार्केट में नील जो है वो देखने को नहीं मिलती, लेकिन हमारे समय में जब हम स्कूल में पढ़ते थे ना, तो मम्मी जो है वाइट हमारी शर्ट, जैसे एक एक दिन ऐसा होता था जिस समय जो स्कूलों में वाइट ड्रेस होती थी, तो white dress I think Saturday या थर्सडे को होती थी। तो जब सैटरडे या थर्सडे को वाइट ड्रेस होती थी तो उस समय अब धोती तो वो गंदी हो जाती थी, तो धोने के लिए मम्मी क्या करती थी, उसमें दो बूंद उजाला, उस समय उजाला का एड बहुत आता था, तो वो डाल देती थी। कई बार वो ड्रेस पर डायरेक्ट गिर जाती थी और उस पर धब्बे जो है वो लग जाते थे। आजकल खैर जो डिटर्जेंट वगैरह हैं वो इतने अच्छे आते हैं कि नील वगैरह की आवश्यकता नहीं पड़ती।
तो उस समय जो है अंग्रेज जो थे वो व्यापारिक फसलों जैसे कॉफ़ी, चाय, तंबाकू, नील, इन पर जो है वो फोकस करते थे। नील के साथ दिक्कत है, नील बोएंगे तो आपकी जो सॉइल की फर्टिलिटी है, मृदा की जो, मृदा का जो उपजाऊपन है ना, वो क्षीण होता है, वो ह्रास होता है। तो अब सरकार का फोकस ये था कि व्यापारिक फसलों के स्थान पर कौन सी फसलें उगाएं, खाद्यान्न फसलें उगाएं, क्योंकि अगर मान लीजिए खाने के लिए ही अनाज हमारे पास नहीं होगा तो हम क्या करेंगे प्रॉफिट का, इनसे हमें पैसा मिलेगा, लेकिन इनसे क्या मिलेगा, इनसे हमें हमारी भूख मिटेगी। तो पहले तो भूख मिटाएं तब तो प्रॉफिट की देखेंगे। इसलिए हम लोगों ने वापस से शिफ्ट किया व्यापारिक फसलों से खाद्यान्न फसलों पर। ठीक है, कृषि गहनता को बढ़ाना, कृषि गहनता को बढ़ाना मतलब भारत में क्या होता था, अधिकतर लोग एक साल में एक ही फसल लेते थे और आराम से चद्दर तान के सो जाते थे। सरकार ने फोकस किया कि भाई कृषि गहनता को बढ़ाओ, एक साल में दो या दो से ज़्यादा फसलें लो, तो दो तीन फसलों को उगाने पर सरकार ने फोकस किया। साथ ही फोकस किया कि जो कृषि योग्य बंजर भूमि पड़ी है, खाली भूमि पड़ी है, उसको भी उपयोग में लाया जाए। और क्या किया, जो परती भूमि, परती भूमि जिसे हम लोग बोलते हैं खाली भूमि, जो कि किसान लोग जिसका मिट्टी का उपजाऊपन वापस आए, इसलिए भूमि को क्या छोड़ देते हैं, खाली छोड़ देते हैं, तो परती भूमि को भी उपयोग में लाया जाए, इस बात की सर, जो थी सरकार ने कोशिश की, ये इस दिशा में सरकार ने प्रयास किए। और क्या किया आज़ादी के बाद, प्रारंभ में इस नीति से खाद्यान्न का उत्पादन बढ़ा। शुरुआत में तो जो हम लोगों ने देखा, जो अब भी हम लोगों ने दो प्रयास देखे कि परती भूमि को बंजर, वो खेती योग्य भूमि में बदलना और व्यापारिक फसलों के स्थान पर खाद्यान्न फसलों को उगाना, शुरुआत में तो इससे उत्पादन बढ़ा, लेकिन 1950 के दशक के अंत तक क्या हो गया कि कृषि उत्पादन जो था वो स्टेबल हो गया, स्थिर हो गया, अब प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा था। इस समस्या से निपटने के लिए कृषि जिला कार्यक्रम, अब देखिए ये दोनों स्कीम्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा आईएमपी है, आपके चैप्टर में भी दी गई हैं। इस स्थिति से निपटने के लिए कृषि जिला कार्यक्रम और कृषि क्षेत्र कार्यक्रम जो थे वो अपनाए। मैंने आप लोगों को बताया था ये दोनों कार्यक्रम क्या थे। हम लोगों ने जो थे मैक्सिको से और फिलीपींस से गेहूं और चावल के बीज जो थे वो मंगाए और हम लोगों ने कुछ जिलों में ये प्रयोग किया कि यहाँ पर अगर हम इन बीजों को उगाएं जो कि उन्नत किस्म के बीज थे तो उनसे जो था प्रोडक्शन बढ़ा। शुरुआत में हम लोगों ने सिर्फ थोड़े बहुत जिलों में ये कार्यक्रम चलाया था तो उसे हम कृषि विकास कार्यक्रम बोलते हैं। जब ज़्यादा जिलों में इस कार्यक्रम को विस्तारित किया गया तो हम लोगों ने इसे IAAP कार्यक्रम या फिर जिसे गहन कृषि क्षेत्र कार्यक्रम बोलते हैं, ये हम लोगों ने स्टार्ट किया। तो बेसिकली ये दोनों कार्यक्रम एक ही थे, बस ये कुछ कम जिलों में चलाया गया था और ये ज़्यादा जिलों में चलाया गया था। तो ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण प्रयास था कृषि की दिशा में जो सरकारों द्वारा हमारे देश में किया गया। किंतु क्या हुआ कि 1960 के दशक में दो भयंकर जो थे अकाल आए और इससे हमारे देश की कमर जो थी वो टूट गई। तब हम लोगों ने देखा कि भाई कोई परमानेंट सॉल्यूशन जो है उसको अपनाए जाने की आवश्यकता है, इसलिए हम लोगों ने फिर फोकस किया हरित क्रांति पर। देखिए तो 1960 के दशक में दो अकालों से देश में अन्न संकट उत्पन्न हो गया। परिणाम स्वरूप दूसरे देशों से खाद्यान्न का आयात करना पड़ा। साथ ही खाद्यान्नों का उत्पादन बढ़ाने के लिए अन्य उपाय भी किए, जैसे कि मैक्सिको से गेहूं और फिलीपींस से चावल के अधिक उत्पादन देने वाली उन्नत किस्में मंगवाई गई। पैकेज प्रौद्योगिकी के रूप में सबसे पहले पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश व गुजरात के सिंचाई वाले क्षेत्रों में इन उत्पादकता वाली किस्मों को, जिसको हम लोग नाम देते हैं high yielding variety seeds, high yielding variety seeds, इसको हिंदी में बोलते हैं उच्च उत्पादकता देने वाली जो किस्में होती हैं, वो बीजों को इन क्षेत्रों में बोया गया। कौन से? पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश और गुजरात। अब इन्हीं क्षेत्रों में क्यों बोया गया? क्योंकि इन क्षेत्रों में सिंचाई की सुविधाएं अच्छी थी। जब हम हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स बोते हैं ना, तो उन फसलों को ज़्यादा सिंचाई की आवश्यकता होती है, इसलिए हम ऐसे क्षेत्रों में नहीं बो सकते जो शुष्क क्षेत्र हों। तो इन क्षेत्रों में बोया और हम लोगों ने पाया कि यहाँ पर उत्पादन जो था वो बढ़ गया। कृषि विकास की इस नीति से खाद्यान्नों के उत्पादन में अभूतपूर्व वृद्धि हुई, जिसे हम लोगों ने नाम नाम दिया था ग्रीन रिवॉल्यूशन या फिर हरित क्रांति का। इस क्रांति ने देश में कृषि में निवेश को प्रोत्साहन दिया। कृषि में निवेश को प्रोत्साहन दिया मतलब सरकार भी जो थी वो एग्रीकल्चर सेक्टर में इन्वेस्ट करने लगी। इन्वेस्ट कैसे करने लगी? नहरों का जाल बिछाने लगी, नलकूप खोलने लगी, किसानों को बिजली का जो बिल था वो माफ़ करने लगी और बहुत सारी सुविधाएं इस बहाने किसानों को दी गई। जिसमें सरकारों ने यह भी फोकस किया कि उन्हें क्या दिया जाए, सस्ता उर्वरक दिया जाए, फर्टिलाइजर दिया जाए, कीटनाशक दिया जाए, कृषि यंत्रों को उपलब्ध कराया जाए जैसे कि हार्वेस्टर, थ्रेसर, या फिर कृषि आधारित उद्योग जो हैं उनको बढ़ावा दिया जाए। 1980 के बाद यह प्रौद्योगिकी मध्य भारत तथा पूर्वी भारत के भागों में भी फैल गई। तो शुरुआत में तो ये जो प्रौद्योगिकी या टेक्नोलॉजी थी, या जिसे हम लोगों ने बोला हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स, वो शुरुआत में सिर्फ पंजाब, हरियाणा, पश्चिम उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, गुजरात के क्षेत्रों तक सीमित थे। लेकिन 1980 के बाद हम लोगों ने फोकस किया कि ये जो प्रौद्योगिकी है या जो टेक्नोलॉजी है वो मध्य भारत में और पूर्वी भारत में भी फैले। तो हम लोगों ने इस तरीके से स्वतंत्रता के बाद कृषि के क्षेत्र में योगदान जो दिया था या इस पर फोकस किया था। इसमें एक सब पॉइंट और आता है कि भाई हरित क्रांति के दुष्परिणाम देखें तो अब मैंने आप लोगों को बताया था कि भाई इन क्षेत्रों पर शुरुआत में बहुत ज़्यादा फोकस हुआ था ना, तो प्रादेशिक जो असमानता है या रीजनल जो इम्बैलेंसेज हैं या जिसको हम लोग बोलते हैं इनइक्वालिटी है, उस वो बढ़ रही थी। भाई पंजाब और हरियाणा के किसान अमीर हो रहे थे और दक्षिण भारत या मध्य प्रदेश के जो किसान थे वो गरीब हो रहे थे, और इस इस कारण असमानता जब बढ़ रही थी किसानों में या दो राज्यों में, इसलिए ही 1980 के बाद जो है वो ये प्रौद्योगिकी मध्य भारत और पूर्वी भारत में आई गई ताकि इस असमानता को जो है वो खत्म किया जा सके। और हम लोगों ने क्या किया, योजना आयोग ने 1988 में कृषि विकास में प्रादेशिक संतुलन को प्रोत्साहित करने हेतु कृषि जल <clears throat> प्रादेशिक संतुलन को प्रोत्साहित, मैंने आप लोगों को बताया था कि प्रादेशिक असंतुलन जो था वो बढ़ गया था, अब उनको प्रोत्साहित, हमें संतुलन बढ़ाना है, इसलिए हम लोगों ने कृषि जलवायु नियोजन जो था वो आरंभ किया। अब आप पूछेंगे कि कृषि जलवायु नियोजन क्या है, तो कृषि जलवायु नियोजन का मतलब ये है कि हम लोगों ने पूरे देश को जो था अलग अलग क्लाइमेटिक जोन या जिसे हम लोग बोलते हैं जलवायु क्षेत्र में जो था वो बांट दिया। जब पूरे देश को अलग अलग क्लाइमेटिक जोन या जलवायु क्षेत्र में बांट देंगे तो वहाँ की जलवायु के हिसाब से कौन सी फसल वहाँ बोई जाए, ये बात जो थी हम लोगों ने सुनिश्चित की। जब हम जलवायु के हिसाब से कृषि जो है वहां पर करेंगे ना, तो जो है कृषि की पैदावार वहां पर अच्छी होगी। साथ ही साथ हम लोगों ने जल कृषि और पशुपालन का जो विकास था उस पर भी हम लोगों ने फोकस किया। देखिए बहुत अच्छा, बहुत डिस्क्रिप्टिव और आप लोगों को बहुत नॉलेजेबल जो है ये क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर देखने को मिलेगा। बहुत अच्छे से हम लोग जो है डिस्कस कर रहे हैं। उम्मीद कर रहा हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही होगी। क्वेश्चन जो मैं समझा रहा हूँ वो भी समझ में आ रहा होगा। देखिए कई बार क्वेश्चन मैं इतने अच्छे से समझाता हूँ क्योंकि जिन लोगों ने एंड टाइम पे आप लोगों का फोकस ये होता है चलो क्वेश्चन क्वेश्चन कर लेते हैं, आंसर जो है चैप्टर कौन ही देखे। मेरा फोकस ये है कि क्वेश्चन के माध्यम से भी आपकी तैयारी बेहतर हो सके। Magnet Brains आपकी इसी सुविधा का ध्यान रखता है, इसलिए आप लोगों को वीडियो जो है सबसे पहले लाइक कर देना है। कोई चीज़ समझ नहीं आ रही है तो कमेंट बॉक्स में बेहिचक आप कमेंट कर सकते हैं। इसके बाद हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने किया 1990 के दशक का इंतजार। इस समय हमारे देश की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। मैंने जब लॉन्ग वीडियो बढ़ा बना रहा था चैप्टर से संबंधित, तब मैंने आप लोगों को बताया था सिर्फ हमारे देश में दो हफ्ते का ही पैसा बचा हुआ था जिससे हम आयात कर सकें पेट्रोल और डीजल वगैरह। इस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री हुआ करते थे पीवी नरसिम्हा राव और वित्त मंत्री हुआ करते थे मनमोहन सिंह। इन्होंने एक हिस्टोरिक डिसीजन लिया कि हमारे देश की अर्थव्यवस्था के दरवाजे विश्व के देशों के लिए खोल दिए। इसी पॉलिसी का नाम था एलपीजी। तो मैंने आप लोगों को बताया भी था कि एलपीजी का मतलब लिक्विड पेट्रोलियम गैस नहीं है, एलपीजी का मतलब है लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। लिबरलाइजेशन जिसे हिंदी में बोलते हैं उदारीकरण, प्राइवेटाइजेशन जिसे हिंदी में बोलते हैं निजीकरण, और जी का मतलब होता है ग्लोबलाइजेशन जिसे हिंदी में बोलते हैं वैश्वीकरण। जब हम लोगों ने ये किया तो हमारे देश के किसान भी जो थे वो बाहर जो थे सामान या प्रोडक्ट जो थे वो भेजने लगे, साथ ही बाहर से प्रोडक्ट जो सस्ते जो थे वो हमारे देश में आने लगे। खैर यहाँ पर समझते हैं 1990 के दशक में उदारीकरण नीति तथा उन्मुक्त बाजार अर्थव्यवस्था। उन्मुक्त बाजार मतलब यही ग्लोबलाइजेशन वाली बात हो रही है। उन्मुक्त बाजार अर्थव्यवस्था ने भारतीय कृषि विकास को प्रभावित किया। इससे ग्रामीण अवसंरचना विकास में कमी, फसलों के समर्थन मूल्यों तथा बीजों, कीटनाशकों और रासायनिक उर्वरकों पर छूट में कटौती की गई। फिर भी भारतीय कृषि से उच्च उत्पादकता का लक्ष्य प्राप्त किया गया। अब दिक्कत यह थी कि एलपीजी पॉलिसी से कई बार जो था सरकार का फोकस जो था ना वो कृषि क्षेत्र से तो हट गया और हम लोगों ने क्या, क्योंकि कंपटीशन बढ़ा, कंपटीशन बढ़ा तो सरकार ने समर्थन मूल्य या जिसे हम लोग बोलते हैं एमएसपी बोलते हैं उसमें भी गिरावट दर्ज की गई और अवसंरचना या रासायनिक उर्वरक जो थे उनमें भी छूट में भी कटौती की गई। क्योंकि अब जब आप अपने देश के दरवाजे दूसरे देशों के लिए खोल देते हैं ना तो फिर आप भेदभाव नहीं कर सकते कि रासायनिक कीटनाशकों पर आप छूट दें, उर्वरकों पर छूट दें, या फिर आप जो हैं वो फसलों पर समर्थन मूल्य दें। तो हम लोगों ने एग्रीकल्चर सेक्टर में वहां से थोड़ा सा हाथ पीछे खींच लिया, लेकिन हमारे देश के दरवाजे विश्व के देशों के लिए खोले जब हमने, तो इससे हमारा जो प्रोडक्ट था, हमारे देश का गेहूं, चावल, दाल जो था वो विदेशों में जाने लगा और विदेशों से भी जो अच्छी चीज़ें जो हमारे कृषि के लिए उपजाऊ चीज़ें हैं या जिससे बढ़ोतरी हो सकती है, जैसे कि अच्छी टेक्नोलॉजी वाले जो बीज हैं या अच्छी कृषि उपकरण हैं, वो हमारे देश में आने लगे। इसलिए ओवरऑल जो उत्पादकता जो थी वो उसका लक्ष्य जो था वो हम लोगों ने प्राप्त कर लिया। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को बहुत अच्छे से ये जो NCERT सॉल्यूशन है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। हम लोगों ने यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी देख लिए, अति लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्न भी देख लिए। उम्मीद करता हूं आप लोगों को एक एक क्वेश्चन जो है वो बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा।
इसी तरीके से cbse बोर्ड के साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड में Magnet Brains द्वारा क्लासेस चलाई जा रही हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, जिस पर सारे कोर्सेज अपडेटेड फॉर्म में सिंक्रोनाइज्ड वे में आप लोगों के लिए उपलब्ध हैं। साथ ही साथ Magnet Brains चैनल पर वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की भी क्लासेस चलाई जा रही हैं। www.magnetbrains.com में मैंने ऑफिशियल वेबसाइट आप लोगों को बता दी है। इंटरफेस आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस तरीके का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिलता है। आप लोगों के लिए डे टू डे अपडेट्स के लिए हम लोगों ने कुछ सोशल मीडिया चैनल्स जो हैं वो लॉन्च किए हैं, जिन पर हम बहुत उपलब्ध रहते हैं और आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। कोई भी चीज़ समझ नहीं आ रही तो बेहिचक कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं, वहां से आप लोगों को एक्सेस मिल जाएगी। ठीक है, इसी तरीके की और वीडियोस देखने के लिए Magnet Brains चैनल के साथ जुड़े रहिए। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.